Seven point one question number हम सेवनटीन तक कर चुके हैं। और आपको बोला था कि अगर आपकी कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। देखो, अगर आपकी प्रॉब्लम आज, कल, परसों, जब भी तीन दिन बाद, चार दिन बाद, वीडियो बनाने के तीन दिन के बाद भी अगर आए तो भी आप अगर कमेंट करके लिखोगे तो वो मैसेज तभी मेरे पास पहुंच जाएगा और उस क्वेश्चन के लिए मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। आपकी कभी भी प्रॉब्लम आए उसी टाइम आप कमेंट कर देना जब भी आप इन वीडियो को देखो। Find the number of eighteenth question है, find the number of four letter word. हमें अब की बार चार लेटर्स का क्या बनाना है, एक वर्ड बनाना है। ठीक है, चार लेटर का एक वर्ड बनाना है। जैसे ये फाइंड है, ये भी चार अक्षरों का है, द है ये तीन अक्षरों का है, ये पांच अक्षरों का है। इसी चार अक्षरों का एक वर्ड बनाना है विद और विदाउट मीनिंग, या तो मीनिंग हो या बिना मीनिंग हो। जैसे विद है, विद में चार वर्ड है और अगर विद के चार वर्डों को आगे पीछे करके लिखूँ तो कोई मीनिंग बने कभी ना बने। तो which can be formed out of out of the letter of the word, जिससे हमें जो लेटर बनाना है फॉर्म्ड आउट, जिससे वो लेटर बनाना है of the letter of the word, किस लेटर और किस वर्ड से बनाना है, रोज। ये जो आपके पास रोज दे रखा है इसका यूज करके हमें लेटर बनाना है। Where the repetition of the letter is not allowed. Repetition मतलब एक बार अगर आर यहाँ आ गया तो आर दोबारा दोबारा नहीं आएगा, यहाँ पे ओ यहाँ आ गया तो दोबारा नहीं आएगा। तो repetition is not allowed, repetition allowed नहीं है। तो total number of word, total number of word कितने हैं हमारे पास, R O S E is equal to में फोर, फोर वर्ड्स। तो टोटल वर्ड्स तो हमारे पास कितने हैं, फोर है। तो number of way, number of way to fill the first letter, number of way to fill the first letter, पहले लेटर को ये वाला first letter, second, third, fourth, इसके ये लेटर फिल करने के लिए तुम्हारे पास कितने वर्ड हैं, एक दो तीन चार। तो इसको फिल करने के लिए कितने वे हो सकते हैं, फोर वे। तो इसको तो फिल करने के लिए फोर वे हैं। और number of way to fill the second letter, second letter को फिल करने के लिए कितने वे हो जाएंगे, देखो यहाँ पे अब जो वर्ड आ गया है वो यहाँ पे दोबारा रिपीट नहीं हो सकता, तो इसको फिल करने के लिए कितने वर्ड बच जाएंगे, एक तो यहाँ यूज हो चुका है और बाकी बचे हुए यहाँ पे हमें देखना है। तो यहाँ पे कितने वर्ड बच गए, अब तीन बच गए हैं, तो कितने वे हो जाएंगे, थ्री, थ्री वे। उसके बाद number of way to fill the third word, जो तीसरा वर्ड बनाने के लिए हमारे पास तीसरा लेटर क्या हो जाएगा हमारे पास, थर्ड लेटर क्या हो जाएगा, number of way to fill the first letter, second letter, third letter. Third letter में कितने हो जाएंगे, यहाँ पे देखो फर्स्ट और सेकंड दो वर्ड यहाँ आ चुके हैं, तो उसके बाद बच गए कितने, दो वर्ड, तो टू वे से इसको फिल कर सकते हैं। लास्ट वाला जो है फोर्थ लेटर है, फोर्थ लेटर को फिल करने के लिए देखो यहाँ पे तीन लेटर आ चुके हैं तो बच गया एक लेटर, तो उसी लेटर को हम यहाँ रख सकते हैं क्योंकि रिपीटेशन अलाउड नहीं थी। तो वन वे इसको एक तरीके से कर सकते हैं। तो लास्ट में total number of way, number of way to fill the four letter word, तो चार लेटर का जो वर्ड है वो कैसे, कितने नंबर ऑफ वे से फिल कर सकते हैं, four multiply three multiply two multiply one, इनके आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ से क्या आ जाएगा, फोर थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर वे से हम इस लेटर को क्या कर सकते हैं, फिल कर सकते हैं। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how many words can be formed, कितने वर्ड्स बन सकते हैं आउट ऑफ द लेटर, जो लेटर हमारे पास दे रखा है of the word smile, smile दे रखा है, इसमें कितने वर्ड है, पाँच है। Taking all the letter at time, no letter being repeated, कोई भी लेटर रिपीट नहीं होना चाहिए। बिल्कुल डिट्टो क्वेश्चन है। इसमें लेटर कितने हैं, पाँच है, तो कितने लेटर का वर्ड बनेगा, इसमें जो वर्ड बनेगा वो कितने लेटर का बनेगा, वन टू थ्री फोर फाइव, तो फाइव लेटर का वर्ड बनेगा। तो पहले में टोटल पहले यहाँ दिखा देंगे वर्ड कितने हैं स्माइल में, S I M L E ये वाला इज इक्वल टू में फाइव वर्ड्स। उसके बाद number of way to fill the first letter, first letter को फिल करने के लिए कितने लेटर इसमें पाँच के पाँच यूज हो सकते हैं। सेकंड को भरने के लिए कितने हैं बच जाएँगे, चार बच जाएँगे क्योंकि यहाँ पे पहला आ चुका है। यहाँ पे थर्ड को भरने के लिए कितने वे बच जाएँगे, थ्री, और इसको भरने के लिए कितने वे बच जाएँगे, टू और वन। ये आ जाएगा इसका total number of way to fill the five letter word is equal to में five four three two one, इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आ जाएगा क्वेश्चन नंबर इसका नाइनटीन। ये आपका होमवर्क लगा लो चाहे, क्योंकि ये बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है और इसी जैसा जो ऊपर मैंने करवाया है, बस इसमें एक लास्ट फाइव लेटर आ जाएगा बस, और बाकी सेम था। तो देखो लास्ट क्वेश्चन है इसका, last question number twenty, five person enter the lift, पाँच आदमी थे और वो लिफ्ट में इंटर कर गए। लिफ्ट समझते होगे, लिफ्ट जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स में ऊपर जाने के लिए लिफ्ट का यूज करते हैं, तो लिफ्ट है और कैबिन, लिफ्ट का जो कैबिन, जो लिफ्ट में जाते हैं वो उसका एक कैबिन होता है। ऑन द ग्राउंड फ्लोर, वो किस पे है, ग्राउंड फ्लोर में है। देखो जो यहाँ से स्टार्ट होता है, जैसे बिल्डिंग स्टार्ट होती है उसके बाद फ्लोर होते हैं, जो सबसे पहला यहाँ होता है, यहाँ से ही लिफ्ट स्टार्ट होती है, यहाँ पे लिफ्ट होगी ग्राउंड फ्लोर के ऊपर। Of an eight floor house, तो कितने फ्लोर का हाउस है, आठ फ्लोर का हाउस है, उसके ऊपर आठ फ्लोर बने हुए हैं। सपोज ईच ऑफ देम, मान लो each of them can leave the cabin, मान लेते हैं हम हर एक को एक कैबिन इंडिपेंडेंटली अपने मतलब देखो आठ आदमी, आठ फ्लोर हैं और कोई कैबिन में चला जाता है तो इंडिपेंडेंटली एट एनी फ्लोर, कोई भी किसी भी फ्लोर पे उतर सकता है, इंडिपेंडेंट है। मान लो आप यहाँ से गए तो ये नहीं कि आप फर्स्ट फ्लोर पे नहीं उतर सकते, सेकंड पे नहीं उतर सकते, आपका मर्जी जहाँ जी करे वहाँ उस फ्लोर पे उतर सकते हैं। बिगिनिंग विद द फर्स्ट, और जो फ्लोर जो स्टार्ट होती है वो फर्स्ट से शुरुआत होती है, मतलब एक फ्लोर तो गया यहाँ पे, बच गए कितने floor, seven floor. Find the total number of way, तो कितने नंबर ऑफ वे हैं in which each of the five person, कितने आदमी चढ़े थे उसमें, फाइव आदमी चढ़े थे, तो five person can be leave the cabin, को वो लीव कर सकते हैं कैबिन को। तो फर्स्ट पार्ट हमारे पास at any one of the seven floor, तो कितने फ्लोर हमारे पास, सेवन फ्लोर हैं, तो कितने आदमी हैं, फाइव, फाइव पर्सन है, तो तो हम कह सकते हैं यहाँ से here we have five person and eight floor, तो कितने पर्सन हैं, फाइव पर्सन है और फ्लोर कितने हैं, एट है। फर्स्ट पार्ट हम कर रहे हैं, तो फर्स्ट कैबिन फर्स्ट पर्सन, जो पहला पर्सन है can be, can leave, leave the cabin, जो पहला पर्सन है first person can leave the cabin, तो पहला पर्सन लीव कर सकता है कैबिन को, उसके पास कितने फ्लोर बच गए, सात फ्लोर बच गए, तो सात में से किसी भी फ्लोर पे जा सकता है, क्योंकि दे रखा है एट एनी वन, किसी भी एक पे जा सकता है, ऑफ द सेवन फ्लोर, तो पहला जो आदमी है वो किसी भी एक फ्लोर पे जा सकता है, तो उसके पास कितने वे हैं, सेवन वे हैं। उसके बाद second person, second person can leave the cabin, can second person can leave the cabin is equal to में इसके पास भी कितने फ्लोर हैं, सेवन फ्लोर हैं। ये कंडीशन नहीं है कि आप एक ही फ्लोर पे उतर सकते हो, किसी भी फ्लोर पे उतर सकते हो, तो ये भी सेवन में से किसी भी एक फ्लोर पे उतर सकता है। उसी के बाद आ जाएगा third person, third person can leave the cabin, उसके पास भी कितने वे हैं, सेवन वे है, क्योंकि रिपीटेशन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, एट एनी वन किसी भी एक फ्लोर पे आप उतर सकते हो। उसके बाद जो है fourth, fourth person can leave the cabin, वो उसके पास भी कितने वे है, सेवन वे है। उसके बाद fifth, fifth person can leave the cabin is equal to इसके पास भी कितने वे हैं, सेवन वे हैं। तो total number of way to, total number of way to leave the cabin, Leave the cabin is equal to में कितना आ जाएगा, seven multiply seven multiply seven multiply seven multiply seven, five बार सेवन की मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा सेवन की power one two three four five हो जाएगा। तो ये आ जाएगा, इसको सोल्व करने की जरूरत नहीं है, सेवन की पावर फाइव आप लिख सकते हैं। एट द डिफरेंट फ्लोर, अब सेकंड पार्ट में ये दे रखा है कि वो कितने फ्लोर <coughs> डिफरेंट डिफरेंट फ्लोर में उतरने चाहिए। तो देखो यहाँ पे in second case no person, no two persons, no two persons can leave the same same floor. तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि सेकंड केस के अंदर क्या है हमारे पास, नो टू पर्सन, कोई भी दो पर्सन कैन लीव, छोड़ सकते हैं the same floor. No, no मतलब नहीं, नहीं छोड़ सकते, किसी दो फ्लोर पे आप नहीं जा सकते। तो फर्स्ट पर्सन वही आ जाएगा, first person can leave the cabin, can leave the cabin. तो पहला पर्सन ले कैबिन को छोड़ने के कितने वे हैं, सेवन वे। उसके बाद तो सातों के सातों क्या है, सात फ्लोर बचे हुए हैं, तो उनमें से किसी एक पे जा सकता है। लेकिन second person can leave the cabin, उसके पास अब ये एक में चला गया तो उसमें दूसरा आदमी नहीं जा सकता, उसके पास कितने फ्लोर बच गए, सिक्स फ्लोर्स। उसके बाद third person, third person can leave the cabin. अब ये दो, दो चले गए हैं तो बच गए कितने, फाइव वे, क्योंकि फाइव फ्लोर बच चुके हैं तो उनमें से किसी एक पे जा सकता है वो। उसके बाद fourth floor, fourth person can leave the cabin, उसके पास कितने बच गए, यहाँ पे ये थ्री चले गए हैं तो फोर फ्लोर बच गए हैं, तो फोर में से किसी एक पे फोर वे से जा सकता है वो। उसके बाद फिफ्थ पर्सन जो है उसके पास कितने फ्लोर बच चुके हैं, थ्री फ्लोर्स, तो वो किसी एक फ्लोर पे जा सकता है, तो थ्री वे। तो total number of way, number of way to leave the cabin, तो कितने वे हो सकते हैं कैबिन को छोड़ने के, तो कितना आ जाएगा, seven multiply six multiply five multiply four multiply three, इन सब की आपस में क्या कर देंगे मल्टीप्लाई, वही आपके पास क्या हो जाएगा, टोटल नंबर ऑफ वे हो जाएगी इस कैबिन को छोड़ने के। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। अब ये एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन कंप्लीट हो चुकी है। अगर कोई डाउट है तो आप व्हाट्सअप नंबर पे या फिर इस पे कमेंट करके ज़रूर बताना। धन्यवाद।